जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, UP Police Constable Re Exam परीक्षा के बारे में आप लोग पूछ रहे थे, तो री एग्जाम के संबंध में साथियों एक ऑफिशियल नोटिस आया है भर्ती बोर्ड का। सबसे पहले यहां पर आप लोग डेट देख लीजिए साथियों, आज की यहां पर डेट है, यानी कि जो नोटिस में डेट पड़ी हुई है वो आज की ही डेट पड़ी हुई है 30 मार्च 2024 की। ये क्या नोटिस है साथियों, इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है हम लोग एक बार देख लेते हैं साथियों, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातचीत करेंगे, उसको आप लोग एक बार सुनिएगा, वो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहां पर अगर बात करें विषय में साथियों जो लिखा हुआ है ना, विषय में यहां पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा आयोजित कराई जाने वाली विभिन्न भर्तियों की ऑफलाइन परीक्षा के लिए परीक्षा केंद्रों की सूची उपलब्ध कराए जाने के संबंध में एक यहां पर नोटिस आया है। अगर बात करें साथियों, उसके बाद लिखा हुआ अगले वाले पैराग्राफ में कि विषय कृपया कार्यालय जिला अधिकारी, मैं आपको इसका मतलब भी बताऊंगा, देखिए मैं आपको एक शॉर्ट में भी बताऊंगा। देखिए, कृपया कार्यालय जिलाधिकारी प्रयागराज के पत्र संख्या इतनी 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 दिनांक 30 मार्च 2024 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा आयोजित कराई जाने वाली विभिन्न भर्तियों की ऑफलाइन परीक्षा के लिए परीक्षा के लिए परीक्षा केंद्रों की सूची उपलब्ध कराए जाने के निर्देश दिए गए। यानी कि इस वाले पैराग्राफ में तो कहा गया है कि जो भी अब UP Police Constable की परीक्षा होगी, जो उसमें परीक्षा केंद्र यानी कि जो एग्जाम सेंटर आपके होंगे, तो वो एग्जाम सेंटर साथियों किस किस शहर में बनाए जाएंगे और उस शहर में कितने परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे, कितने एग्जाम सेंटर बनाए जाएंगे, तो वो एक साथियों सूची मांगी गई है एक तरीके से बात करें, यानी कि विभिन्न भर्तियों की ऑफलाइन परीक्षा के लिए। देखिए अब यूपी पुलिस के अलावा तो मेरे हिसाब से कोई परीक्षा है नहीं यूपी पुलिस की लगी हुई है, है तो एक आपकी जो एक एएसआई वाली है शायद, उसके बारे में भी कहा गया होगा और इसके बारे में भी कहा गया है। तो परीक्षा केंद्रों की सूची उपलब्ध कराए जाने के संबंध में यहां पर निर्देश दिए गए हैं। उसके बाद अगले पैराग्राफ में साथियों लिखा हुआ है कि उक्त के क्रम में आपको निर्देशित किया जाता है कि प्रश्नगत परीक्षा के लिए संलग्न सहमति पर अपनी सहमति दिनांक 1/4/2024 के अपराह्न 2 बजे तक अनिवार्य रूप से अनिवार्य रूप से दो प्रांतियों में अधोहस्ताक्षरी कार्यालय में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे सहमति पत्र संकलित कर ससमय संबंधित कार्यालयों को उपलब्ध कराया जा सके। तो आसान सी भाषा में अगर बात करें तो साथियों जहां जहां देखिए जब आपके एग्जाम नहीं हुआ था ना, उससे पहले भी एक ऐसा नोटिस आया था कि एग्जाम सेंटर किस शहर में कौन-कौन से बनाए जाने चाहिए, उसकी एक सूची मंगाई गई है साथियों। तो अब आपके एग्जाम से पहले ये भी एक नोटिस हुआ है, तो कहा जा सकता है कि एग्जाम आपका कब होगा। एग्जाम आपका साथियों जून महीने में हो सकता है, जून महीने में, या बहुत हुआ तो बहुत आगे बढ़ा जुलाई महीने में आपका एग्जाम हो जाएगा। अगर आप साथियों वाकई में UP Police Constable के एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो एक प्लेलिस्ट मैंने आपके लिए बनाई है, उसमें कुछ मॉक टेस्ट हैं। देखिए पूरे पूरे मॉक टेस्ट आप करेंगे ना तो तीन मॉक टेस्ट अगर आप कर लेंगे तो आपकी तैयारी में एकदम चार चाँद लग जाएँगे, बहुत निखार आपकी तैयारी में आ जाएगा। और उस पूरी प्लेलिस्ट का लिंक साथियों मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाकर आप साथियों उन पूरी प्लेलिस्ट को देख सकते हैं और अपनी तैयारी बहुत शानदार कर सकते हैं। देखिए अब अगर बात करें साथियों, चार विषय आपके पूछे जाते हैं। एक तो हिंदी आपकी आती है, ठीक है ना, हिंदी आपकी आती है और जीएस आपकी आती है, रीजनिंग साथियों आपकी आती है और मैथ आपकी आती है। चार विषय आपके आते हैं। 150 प्रश्न होते हैं, जिसमें से हिंदी के साथियों आप सभी लोग जानते हैं सैंतीस क्वेश्चन होते हैं, जीएस के अड़तीस क्वेश्चन होते हैं, रीजनिंग के लगभग पचपन क्वेश्चन होते हैं और बीस क्वेश्चन साथियों मैथ के होते हैं। कितना इस बार साथियों स्कोर रहेगा ये भी मैं आपको बतला देता हूं, क्योंकि पिछली वाली जो आपका एग्जाम हुआ था वो अगर वैसा एग्जाम आ जाए तो आपका कितना सेफ स्कोर हो सकता है। देखिए जो मैंने आपको हिंदी पढ़ाई है ना, यानी कि एक क्लास में मैंने हिंदी भी दी है, हिंदी के क्वेश्चन भी दिए हैं सैंतीस, जीएस के भी अड़तीस क्वेश्चन दिए हैं, मैथ भी है, रीजनिंग भी है, ऐसे ही बहुत सारी क्लासेस मैंने बनाई हैं। अगर साथियों उन सभी क्लासेस को आप देख लेते हैं ना तो हिंदी में समझ लीजिए कुछ नहीं कुछ नहीं आपका चौंतीस पैंतीस साथियों क्वेश्चन आप बहुत आराम से कर डालोगे। जो अभी आपकी जो अभी आपका एग्जाम हुआ था ना फरवरी में, उसको उठाओगे उस प्लेलिस्ट को देखने के बाद तो उसको भी पूरा आप सॉल्व कर डालोगे। मैंने देखा है कि लगभग लगभग क्वेश्चन बिल्कुल साथियों एक तरीके से डिक्टो आए। जब हम बात करते हैं साथियों रीजनिंग की, तो रीजनिंग में भी कुछ नहीं साथियों लगभग सैंतालीस से अड़तालीस क्वेश्चन आप बहुत आराम से कर डालोगे। मैथ की बात करें तो बीस में से साथियों लगभग सत्रह अट्ठारह, मुझे ऐसा लग रहा था कि बढ़ाए हुए मेरे सत्रह अट्ठारह क्वेश्चन आए हैं, तो सत्रह अट्ठारह यहां पर भी आप कर सकते हो। यहां पर अगर बात करें साथियों तेईस आप मानकर चलिए, क्योंकि बाईस तेईस अगर कोई यूपी पुलिस के पेपर में कर देता है प्रश्न तो उसका स्कोर ठीक ठाक माना जाता है, एक तरीके से अच्छा माना जाता है। तो ये टोटल कितना स्कोर साथियों हो पा रहा है यहां पर देख लेते हैं एक बार, सात और तीन दस, दस और सात सत्रह, सत्रह और साथियों आपका कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस उसके बाद साथियों पांच छह सात, सात और आपका ग्यारह बारह, यानी कि साथियों एक सौ इक्कीस, एक सौ बीस अगर बात करें, एक सौ बीस पता कितने परसेंटेज बना, अस्सी प्रतिशत बना। यानी कि एक सौ पचास में से अगर कोई एक सौ बीस प्रश्न करता है तो कहा जाता है कि उसने अस्सी प्रतिशत प्रश्न करिए। अगर कुछ आपके थोड़े बहुत गलत भी हो गए, मान लीजिए मैं कहूंगा आपके पचहत्तर प्रतिशत भी आ गए, लगभग एक सौ बारह तेरह एक सौ चौदह प्रश्न भी आपने कर लिए एक सौ बारह, तो साथियों बहुत शानदार आपका स्कोर आएगा। आपका नाम साथियों फाइनल लिस्ट में आएगा। मैं ये वो नहीं कह रहा हूं कि फिजिकल के लिए आपका नाम आएगा, नहीं, ये फाइनल कट ऑफ जो आपकी आएगा साथियों उसमें आपका चयन बहुत आराम से हो जाएगा अगर इतना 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 स्कोर आप हर विषय में करते हो। और इतना इतना विषय साथियों, इतना इतना स्कोर आप बहुत आराम से कर डालोगे अगर आप उस प्लेलिस्ट को साथियों देख लोगे, ठीक है ना। तो कुल मिला के साथियों अब आपके पास बहुत समय बचा नहीं है। देखिए साथियों अप्रैल की अगर बात करें, एक तो अप्रैल आपका पूरा पूरा बचा है, अप्रैल के बाद साथियों मई आपके पास पूरा पूरा बचा है और मिड मान सकते हैं, ठीक है। और जून की अगर बात करें तो पंद्रह दिन साथियों ये हम मान सकते हैं, यानी कि तीस दिन आपके साथियों इसके हो जाएंगे और तीस दिन साथियों इसके हो जाएंगे आपके और पंद्रह दिन इसके हो जाएंगे, तो तीस तीस साठ साठ सत्तर और पचहत्तर, यानी कि पचहत्तर साथियों दिन का ये आपके पास चैलेंज है।
अगर आप वाकई में एग्जाम को क्वालिफाइड करना चाहते हैं, एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं, तो ये समझ लीजिए साथियों 75 दिन आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। अगर आप वर्दी के साथियों लेना ही लेना चाहते हो, वर्दी के शौकीन हो, तो ये इस बार तैयारी कीजिएगा बहुत दमदार तरीके से, क्योंकि साथियों अगर बात करें 48 लाख साथियों एक तरीके से बच्चों ने एग्जाम दिया था और 48 लाख में से साथियों साठ हजार लोगों की जॉब लगना, उससे ज्यादा तो लगना नहीं है। तो अगर इन साठ हजार वैकेंसी में से आपको एक अपना पद चाहिए है, आप लेना चाहते हो साथियों, तो आपको ये काम करना ही करना होगा, ठीक है। क्योंकि देखिए आने वाले 3 से 4 महीने में आपकी परीक्षा हो जाएगी, फिर आप, आप ये सोचकर चलो, मेरी मानो एक, कि मैं 3 महीने बाद बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा, मैं 3 से 4 महीने जो भी एग्जाम में लगेगा, 4 महीने, मैं सिर्फ 4 महीने पढ़ूंगा, उसके बाद मैं कभी किताब खोलकर ही नहीं पढ़ूंगा। जब आप ये सोच लोगे ना तो आपकी पूरी ताकत, लेकिन शर्त ये होना चाहिए कि मैं इन 4 महीनों में जो पढ़ूंगा, जितनी मेहनत के साथ पढ़ूंगा, बिल्कुल बहुत ज्यादा मेहनत के साथ पढ़ूंगा। अगर अभी 4 घंटे पढ़ रहे हो तो 6-7 घंटे आपको पढ़ना होगा। फिर आपको ये सोचना है इसके बाद मैं पढ़ूंगा ही नहीं, क्योंकि मुझे पूरी ताकत, आप जब ऐसा सोच लोगे ना तो आप अपनी पूरी ताकत इन 4 महीनों में लगा दोगे, और जब पूरी ताकत अपनी इन 4 महीनों के लिए लगा दोगे तो साथियों तैयारी आपकी बहुत शानदार हो जाएगी। बात करें अभी जो एग्जाम हुआ था फरवरी में साथियों, उसमें तो बहुत ज़्यादा समय आपको मिल नहीं पाया होगा, क्योंकि जैसे ही फॉर्म दिए गए, लास्ट डेट दी गई, कुछ दिन बाद आपका एग्जाम ले लिया गया। तो वहां पर बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि एग्जाम डेट आगे बढ़ जाए, कुछ ऐसा हो आगे बढ़ जाए, तो आपकी एक तरीके से मनोकामना वो पूरी हो गई, एग्जाम डेट बढ़ गई आगे। और अब जो सिलेक्शन लेना चाहता है साथियों वो इन दोनों में पड़ेगा, लेकिन जो 5-6 नंबर से रह जाएंगे ना वो एक महीने का इंतजार कर रहे हैं कि जब एग्जाम डेट आ जाएगी तो एक महीना पहले तैयारी शुरू करेंगे, और एक महीना पहले जो तैयारी साथियों शुरू करता है उसका बहुत मुश्किल होता है सिलेक्शन होना। तो कुल मिला के साथियों आप तैयारी कीजिए, आपके पास अभी समय है, आपके पास अभी एज है, और अगली बार का ना सोचिए कि अगली बार ये वैकेंसी कब है, हो सकता हो 3 साल बाद आए, 4 साल बाद आए, तो आपकी उस समय साथियों एज नहीं रहेगी। तो मेरी मानिए साथियों बढ़िया से आप एकदम तैयारी कीजिए और सिलेक्शन के हकदार हो जाइए, क्योंकि दिसंबर जो आने वाला है ना आपका दिसंबर, उसमें नवंबर दिसंबर में आपकी रनिंग हो जाएगी। ठंड में देखा जाता है मोस्टली रनिंग जो होती है यूपी पुलिस की वो ठंड में होती है, क्योंकि गर्मियों में बच्चे चक्कर खा के गिर बहुत जाते थे पहले, तो इसलिए ठंड में इसको पोस्टपोन कर दिया गया कि यूपी पुलिस की जब भी, अ, रनिंग होगी, फिजिकल होगी, तो वो वही नवंबर दिसंबर के आसपास जनवरी में होगी। तो नवंबर आप मानकर चलिए, और फरवरी के एंड में 2025 के फरवरी मुझे ऐसा लगता है कि आपको ट्रेनिंग पर भेज दिया जाएगा। तो साथियों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों तक साथियों शेयर कीजिएगा, उनको भी बता दीजिएगा कि एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है। इस वीडियो को अगर शेयर करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, और प्यारे से कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि इस बार वर्दी तो आपको लेना ही लेना है। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।